आज 15 दिसंबर सन 2021। दोस्तों, आज के इस विशेष एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कपास के ऊपर। भारत की प्रमुख फसलों में से एक, रबी की प्रमुख फसलों में से एक कपास के ऊपर अलग-अलग दावे, अलग-अलग सूचनाएं बाज़ारों से मिल रही हैं, जिसकी हम आज विशेष चर्चा करेंगे। गौरतलब है कि कपास का जो ये सीज़न है, अक्टूबर 2021 से सितंबर 2022 के बीच के अंदर कुछ प्रमुख कपास क्षेत्रों में बेमौसम बारिश से भारत की कपास की फसल को प्रभावित होने की संभावनाएं बताई जा रही है। गौरतलब है कि एक अक्टूबर से 13 दिसंबर के बीच भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने उनचास प्रतिशत यानी 49 प्रतिशत अतिरिक्त बरसात की घोषणा की है, जो कि फसलों के लिए परेशानी का सबब बनी है। मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र जैसे प्रमुख कपास राज्यों में अतिरिक्त बरसात के कारण के बावजूद भी अमेरिकी कृषि विभाग ने कुछ अलग दावे किए हैं। अमेरिकी कृषि विभाग ने इस महीने मौजूदा सीजन के लिए भारत का उत्पादन छः दशमलव जीरो नौ मिलियन टन यानी लगभग तीन सौ अट्ठावन लाख गांठें का अनुमान व्यक्त किया है, जो कि एक गौरतलब है कि एक बेल यानी एक गांठ लगभग 170 किलोग्राम की बताई जाती है, जबकि पिछले साल ये तीन सौ तिरपन दशमलव पाँच लाख गांठ होने का अनुमान है, यानी तीन सौ तिरपन के मुकाबले तीन सौ अट्ठावन लाख गांठ का अनुमान है। ये कॉटन एफिलिएशन ऑफ इंडिया द्वारा किए गए अनुमानों का के अनुरूप बताया जा रहा है। अब बड़ा सवाल ये है कि एक तरफ भारत का मौसम विज्ञान विभाग ने उनचास प्रतिशत अतिरिक्त बरसात की, की घोषणा की है और ग्राउंड रियलिटीज़ के अंदर भी किसानों ने एवं सूत्रों के हवाले से बताया है कि कपास की फसल में कमी हो सकती है, क्योंकि फस, खड़ी फसलों को नुकसान हुआ है। साथ में गुलाबी वॉलवर्म यानी पिंक वॉलवर्म से भी कप, कपास की यानी कॉटन की क्वालिटी के अंदर भी एक बड़ी समस्या बता बन सकती है। फसल की गुणवत्ता एक बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि हर साल लगभग 10 से 15 प्रतिशत फसल दागी मानी जाती है, लेकिन 70 से 80 प्रतिशत कॉटन की फसल अच्छी मानी जाती है। लेकिन इस साल कुछ अलग से ही दृश्य नज़र आ रहा है। पिंक वॉलवर्म की वजह से एवं असम असामयिक बरसात की वजह से फसल कॉटन की फसलों में दागी माल अधिक बताया जा रहा है। ये भी एक महत्वपूर्ण है।
ये भी गौरतलब है और ये ध्यान देने वाली है कि छिटपुट क्षेत्रों में जो अतिरिक्त बरसात हुई उससे कपास की की फसल जो कि कटाई के लिए तैयार थी और कुछ क्षेत्रों में कपास के खेतों में पानी भी भरा, जिससे जड़ें प्रभावित हुई और बारी-बारी से फसलें मुरझाने लगी। पंजाब के एक कप, कपा, कपास के किसान ने इसकी इससे बात करने पर ये खबर दी। अतिरिक्त बरसात, गुलाबी बॉलवर्म की घटनाओं से भी फसल प्रभावित हो रही हैं और तेलंगाना के कुछ स्थानों पर किसानों ने बीटी बीजों की विफलता के कारण उत्पादन पर प्रभाव पड़ा है, ऐसा भी उनका मानना है। राज्य के राज्य के कई हिस्सों में किसान 10 से 12 क्विंटल की औसत उपज के मुकाबले लगभग 4 से 5 क्विंटल प्रति एकड़ की, की पैदावार की ही सूचना दे रहे हैं, जो कि एक चिंता का विषय है। फसलों को बताया जा रहा है कि फसलों में कोई कमी नहीं है, नुकसान के भी दावे हैं, लेकिन किसी भी प्रकार के नुकसानों को को ब्रोकर्स मानने को तैयार नहीं हैं। कपास की आवक धीरे धीरे कम होने से उत्पादन की चिंता भी बढ़ रही है। अक्टूबर में हुई बारिश के दौरान फसलों को कोई नुकसान बन सकता है, ये भी एक प्रश्न मार्क है। दोस्तों, महत्वपूर्ण यह है कि अमरीकी दावे किए जा रहे हैं और भारत के अधिकृत data भी उपलब्ध हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ किसानों की और ब्रोकर्स की अलग-अलग है। अब क्या इसके अंदर सच्चाई है उसका निर्णय हमें करना है, आपको करना है और व्यापारी, कारोबारी और किसानों को करना है। कुल मिलाकर दावे चाहे जैसे भी रहें, लेकिन कपास की फसलों को नुकसान हुआ है, इसमें कोई दो राय और कोई संशय नहीं है। इसके अतिरिक्त पिंक बॉलवर्म से से कपास की क्वालिटी के ऊपर भी काफ़ी असर पड़ा है, इसमें भी कोई दो राय या संशय नहीं है। अब सवाल यह है कि जिस किसान के पास या कारोबारी के पास, कॉटन कारोबारी के पास अच्छी क्वालिटी का माल है कॉटन का, उसको निश्चित रूप से हमारी गणनाएं ये कहती है, संभावना है कि उसको इस बार अच्छे दाम मिलने की पूरी पूरी संभावना बनेगी, क्योंकि अच्छा माल बाज़ारों में उपलब्ध कम बताया जा रहा है। दोस्तों, हमारा ये एपिसोड आपको कैसा लगता है निश्चित रूप से आप अपने कमेंट करके हमें बताएं, और यदि अभी तक channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें। विशेषकर बेल आइकन जो है, घंटी का जो बटन है, उसको प्रेस ज़रूर करें ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हम पहुंचा सकें। All the very best, good luck, happy trading.